लतीफ़ चाहे आहे त मर्द खे बि सूरमो ठाहे सघे पियो, लेकिन हुन कंहिंखे चुनियो इन असांजे समाज मां औरत खे। माना औरत एतिरी मज़बूत किरदार आहे, यानी औरत एतिरो हिकिड़ो हिम्मत ॾियण वारो असां वटि हिकिड़ो वजूद मौजूदु आहे, जंहिंखे लतीफ़ बहितरीन अंदाज़ में, सुहिणे अंदाज़ में पेश कयो। असां किथे ॻाल्हि कयूं सुहिणी जी, छा असां ॻाल्हि कयूं ससी जी, छा असां ॻाल्हि कयूं मारवी जी। मुंहिंजो पंहिंजो नालो मारवी आहे ऐं जॾहिं जॾहिं मां लतीफ़ खे पढ़ण जी कोशिशि कंदी आहियां, छो जो असां कोशिशि ई करे सघूं था हिन उमिरि में, कोशिशि कंदी आहियां त मूंखे हिकिड़ी मूंखे हिकिड़ो हिकिड़ी नई हिम्मत मिलंदी आहे कि केॾो न मज़बूत किरदार आहे मुंहिंजे नाले जो, केॾी न मज़बूत तरीक़े सां मूंखे इन समाज जे आॾो बीहण जी हिम्मत पई मिले, केॾे ख़ूबसूरत तौर मां अॻियां वधी करे सिर्फ़ पंहिंजी न पंहिंजे मारूअड़नि जी बि आवाज़ ठही सघां थी। त अॼु असांजो सेशन आहे Status of Women जे हवाले सां। हर माण्हू औरत जे स्टेटस खे पंहिंजे तौर ॾिसंदो आहे, का हिकिड़ी डेफिनेशन नाहे कंहिं वटि बि, को हिकिड़ो पैमानो नाहे कंहिं वटि बि, हर माण्हू वटि पंहिंजो अंदाज़ आहे उनखे बयानु करण जो। अॼु असां वटि कुझु महिमान मौजूदु आहिनि जेके असांखे पंहिंजे अंदाज़ सां औरत जे स्टेटस जे हवाले सां ॿुधाईंदा, लेकिन असां कोशिशि कंदासीं जीअं त तमामु बहितरीन सिंगर अदी चवनि पियूं की मां शायदि एतिरो सुठो न ॻाई सघां, लेकिन उन्हनि अॼु ॻायो आहे त उहो दिलि खे लॻो आहे ऐं असां उन्हनि जे ॿोलनि खे ई पंहिंजे सेशन में अॻिते खणी हलंदासीं। असां उन दौर में, उन वक़्त में जेकी समाज में औरत खे ॼाणियो वेंदो, सम्झियो वेंदो, ट्रीट कयो वेंदो, असां उन्हनि ई ॻाल्हियुनि खे अॼु जी विक्टिमाइज़ेशन सां मिलाए अॻिते ॻाल्हि कंदासीं कि कीअं औरत खे उनजे स्टेटस खे अञा बहितर बणाए सघिजे थो या उहो आहे या कीअं आहे असांजे जेके हिते मौजूदु आहिनि गेस्ट उन्हनि जी नज़र में। मां हाणे देरि घणी न कंदसि, पंहिंजे महिमाननि खे दावत ॾियणु शुरू कंदमि। असांजी पहिरीं महिमान आहिनि अनीस हारून साहिबा, जेकी कंहिं तारुफ़ जी मोहताज न आहिनि। उन्हनि औरतुनि जे हवाले सां जेतिरो कमु कयो आहे, उन्हनि जी जेतिरी जदोजहद आहे, अॼु असां जेको नौजवान नस्ल आहे अहिड़े ई पंहिंजी सीनियर ख़वातीन मां हिकिड़ी हिम्मत वठी अॻिते वधूं पिया। ताड़ियुनि सां गॾु मैडम अनीस हारून खे welcome चवंदासीं पंहिंजे पैनल में। असांजी अॼु जी ॿी गेस्ट आहिनि जंहिं सहाफ़त सां पंहिंजे कैरियर जो आगाज़ कयो ऐं उहे आहिनि महनाज़ रहमान साहिबा। उन्हनि जे लाइ बि असां ताड़ियूं वॼाईंदासीं। औरत फाउंडेशन मां उन्हनि जो ताल्लुक़ आहे।
औरतुनि जे जेके असां वटि अॼु किरदार मौजूदु आहिनि, सभई औरतुनि जे हक़नि जे हवाले सां जाखोड़ कंदड़ आहिनि। असांजी अॼु जी टी महिमान आहिनि अतिया दाऊद साहिबा। अतिया दाऊद साहिबा स्टेज ते ईंदियूं, पोइट्री कंदियूं आहिनि ऐं औरतुनि जे हवाले सां जेके उन्हनि जी सिचुएशंस आहिनि उनखे उन में हाईलाइट करण जी ऐं समाज जे साम्हूं आणण जी कोशिशि कंदियूं आहिनि। ताड़ियुनि सां असां पंहिंजे हिते महिमाननि जो इस्तक़बाल कंदासीं। मुंहिंजी अॼु जी नेक्स्ट गेस्ट आहिनि डॉक्टर आयशा दारेजो, जिन्हनि जो तालुक़ सखर मां आहे। उन्हनि जे कम खे बि असां सभु ॼाणियूं था की हो कंहिं तौर उन्हनि औरतुनि जी आवाज़ थियनि थियूं जेके शायदि असां खां दूर आहिनि, लेकिन दिलि जे तमामु घणे क़रीब आहिनि। डॉक्टर आयशा जे लाइ ताड़ियूं वॼाईंदासीं। जैसे मैंने आप सबसे कहा कि हम कोई ज़बान की कैद नहीं रखेंगे, हम उस ज़बान में बात करेंगे जिसमें हम आसानी से समझ सकें, जिसमें हम इस पैगाम को आगे बढ़ा सकें। हम सब ये जानते हैं कि अक्सर हम जो औरतों के हवाले से, हुकूक के हवाले से काम करने वाली ख़वातीन हैं, हमें ये कहा जाता है आप कैसी बातें करती रहती हैं डिप्रेसिंग, और क्या आप हर वक्त हमें ये बताती रहती हैं औरतों के साथ क्या मसाइल हुए हैं, और आप कोई और बात करें, कोई अच्छी बात करें। इसमें कोई शक नहीं है कि औरत वो किरदार है जो कि दूसरे वजूद को जन्म देने की ताकत रखती है। हम उस किरदार के बारे में बात कर रहे हैं जिसमें लतीफ़ ने उसको बहुत खूबसूरती से, बहुत बाहिम्मत हमेशा पेश किया है। और यहाँ पर हमारे पास बहुत वो कहानियाँ हैं जिन्होंने बहुत चैलेंजेस के साथ, आज मैं यहाँ बैठी हूँ, आपा अनीस बैठी हैं, डॉक्टर आयशा, तमाम हमारे मेहमान जो ख़वातीन हैं और जो ऑडियंस में भी ख़वातीन मौजूद हैं और इस प्रोग्राम की ऑर्गेनाइज़र्स भी ख़वातीन हैं। मतलब औरतें बहुत बेहतरीन तरीके से तमाम चैलेंजेस के बाद अपने आप को मनवा भी रही हैं। लेकिन ये बात करना भी ज़रूरी है कि जो वो तकलीफ़ें देख रही हैं, क्योंकि बात करेंगे तो उसको हल करेंगे, सामना करेंगे मुश्किलात का, तब जानेंगे कि उसके हल क्या हो सकते हैं। तो हम ज़रूर आज बात करेंगे। अगर किसी को कोई बात बुरी लग जाए तो हमें इस बात की कोई परवाह नहीं है, क्योंकि जो औरत वो तकलीफ़ें बर्दाश्त करती है तो हम तो बहुत फ़ख्र से उसके बारे में बात करते रहेंगे। अपने मेहमानों की तरफ बढ़ते हैं। मेरा पहला सवाल मैडम अनीस साहिबा से ही है। मैडम, बहुत अरसे से आप काम कर रही हैं ख़वातीन के हुकूक के हवाले से, और हम आपकी जद्दोजहद को देखते हैं और हमारी आने वाली और नस्लें, उनके लिए आप हमेशा के लिए मिसाल हैं कि एक औरत औरत की आवाज़ कितनी मज़बूती से बन सकती है। मैडम, मैं आपसे ये पूछना चाहूँगी कि आज आप औरत के स्टेटस को कहाँ देखती हैं उस वक्त से जब से लेके आप औरत के हुकूक के हवाले से, उसकी विक्टिमाइजेशन को की एलिमिनेशन के हवाले से काम कर रही हैं?
देखिए, मैं एक बात ये कहना चाहती हूँ कि चूँकि आज का फंक्शन जो है वो साईं लतीफ़ के हवाले से है, तो मैंने ये बात बहुत सुनी है, पढ़ी तो नहीं है, सुनी है कि shah latif ने कहा था कि सिंध को सिंध की औरत बदलेगी। तो मैं समझती हूँ हम सब ख़वातीन इस बात की गवाह हैं कि हमारी ज़िंदगी का एक एक दिन सिंध की हालत बदलने में गुज़रा है, और वो दिन ज़रूर आएगा जब हम ये दुनिया को दिखा देंगे कि हमारा सूबा, हमारा सिंध तरक्की याफ्ता अक़वाम की फ़हरिस्त में सबसे ऊंचा होगा। देखिए, बात यह है कि जब हम औरत की बात करते हैं तो एक बहुत बड़े आदमी ने ये कहा था कि अगर आप ये देखना चाहते हैं कि आपका माशरा कितना मुहज़्ज़ब है तो आप ये देखें कि उस माशरे ने अपनी औरत को क्या मकाम दिया है। ये एक ऐसा पैमाना है। मारवी कह रही थी कि कोई पैमाना है, तो मैं समझती हूँ कि हाँ, ये पैमाना है। पैमाना ये है कि ज़िंदगी के कौन से शोबों में औरत साथ साथ नज़र आती है। पैमाना है कि ज़िंदगी के कौन से शोबों में औरत को पीछे धकेलने की कोशिश नहीं की जाती। पैमाना ये है कि औरत के ख़िलाफ़ कोई डिस्क्रिमिनेटरी, कोई तफरीकी कवानीन का यहाँ पे निफाज या इतलाक़ नहीं होता। देखिए, हमारी एक दोस्त अभी रूरल सिंध के दौरे से वापस आई तो एक बात उन्होंने कही जो शायद कुछ लोगों को बहुत अजीब लगी। वो कहने लगी कि मुझे सारे रास्ते बड़ा एक किस्म का अनरेस्ट मिला, हर जगह मुजाहरे हो रहे हैं, लोग बाहर सड़कों पे निकले हुए हैं, कारोकारी के ख़िलाफ़ कहीं मुजाहरा हो रहा है तो कहीं किसी और चीज़ के ख़िलाफ़ हो रहा है, कहीं जो है वो औरत को किसी ने पकड़ लिया है उसके ख़िलाफ़ मुजाहरा हो रहा है। और इतनी ज़्यादा मैंने यहाँ पे हलचल देखी तो मेरी समझ में नहीं आया कि ऐसा क्यों है। तो जो बात मेरी समझ में आई है वो ये है कि सिंध जाग चुका है।
हमारे लोग जाग चुके हैं, किसी भी नाइंसाफ़ी को वो बर्दाश्त करने तैयार नहीं है और उस नाइंसाफ़ी के ख़िलाफ़ आवाज़ उठाने के लिए हर कदम पर हर जगह मौजूद रहते हैं। देखिए, बात यह है कि औरत, जब हम बात करते हैं, ज़ाहिर है उसमें कोई तकलीफ़ बात भी आती है, दुख की बात भी आती है, क्योंकि जितना वायलेंस होता है, तशद्दुद होता है या ना बराबरी है या दबाने की कोशिश की जाती है, तो बरसों से जो एक पेट्रियार्कल या पिदरशाही निज़ाम है उसके तहत ये सब कुछ औरत के साथ ही होता है, मेजॉरिटी। मैं ये नहीं कहती कि ये कभी शायद किसी मर्द के साथ नहीं हुआ होगा, लेकिन उनकी तादाद जो है वो आटे में नमक के बराबर होती है। हमें इसको बदलने की ज़रूरत है। अगर मैं आपको एक बात बताऊं कि अगर आप देखें मारवी, तो अभी भी हमारा जो औरत का एजुकेशन का परसेंटेज है उसके हवाले से अगर हम बात करते हैं तो आप ये देखें कि उसमें जो हमारी औरत है वो अभी भी 46%, जबकि ये मर्दों का बनता है 70% से ज़्यादा।
या
तो मेरा ख्याल है कि इस फ़र्क को मिटाने की ज़रूरत है, चाहे वो रूरल एरियाज़ हैं चाहे वो अर्बन एरियाज़ हैं।
यस,
जब तक कि तालीम में बराबरी नहीं होगी, होता क्या है कि शुरू में बच्चियों को, ये आप सब जानते हैं, ख़ास तौर पे जो लोग रूरल एरियाज़ में रहते हैं या उनसे ताल्लुक़ रखते हैं, कि बच्चियों को स्कूल भेजा जाता है इनिशियली, फिर वो जब थोड़ी सी बड़ी हो जाती हैं तो उन्हें उठा लिया जाता है, या तो वो घर में काम करती हैं, छोटे भाइयों को संभालती हैं, भाई बहनों को, या फिर किचन में माँ की मदद करेंगी।
शादी कर दी जाती है, रोक दिया जाता है।
उसमें एक कंसर्न और होता है, एक कंसर्न ये भी होता है कि अगर हमारी विसिनिटी में स्कूल नहीं है तो बच्चियाँ कहाँ जाएंगी, दूर जाएंगी तो कैसे जाएंगी, वो सेफ़ हैं या नहीं हैं। एक वजह ये भी होती है कि उनको स्कूलों से उठा लिया जाता है। तो मैं समझती हूँ कि सबसे पहले हमें इस डिस्क्रिमिनेशन को दूर करने की ज़रूरत है और दुनिया के बहुत सारे ममालिक में ऐसे कदम उठाए गए हैं। यूँ तो अगर आप देखें तो हमारे बच्चों की सिंध में बहुत बड़ी तादाद है जिसमें लड़के लड़कियाँ दोनों हैं जो स्कूलों से बाहर सड़कों पे हैं। और मैं जब इन बच्चों को सड़कों पे खेलते देखती हूँ तो मेरा दिल डूब जाता है। मैं कहती हूँ ये तो हमारा फ्यूचर है।
अगर आज ये सड़कों पे है और स्कूलों में नहीं है तो मुझे लगता है कि कहीं मैं अपनी ज़िम्मेदारी से भी चूक गई हूँ, क्योंकि ठीक है मैंने तो कर लिया जो करना था, मैंने तो देख लिया, बहुत अच्छे दिन भी देख लिए, लेकिन आगे जिसका मुल्क है, जिसके हाथ में पाकिस्तान का मुस्तकबिल है, अगर वो सड़कों पे हैं तो फिर इस मुल्क का क्या मुस्तकबिल होगा। इसमें बच्चे बच्चियां दोनों हैं और बच्चियों की तादाद बहुत ज़्यादा होती है क्योंकि उनके सिक्योरिटी के इश्यूज़ भी हैं। तो मैं समझती हूँ कि और इस पे बात होगी, आगे डिस्कशन होगा, लेकिन हमें यहाँ से शुरू करना चाहिए कि हम एजुकेशन में और हेल्थ में औरत को किस तरह प्रायोरिटी बेसिस पे ला सकते हैं। Thank you.
बहुत शुक्रिया मैडम। मैं अपना दूसरा सवाल मेहनाज साहिबा से करना चाहूँगी। हम हमेशा ये देखते हैं कि हम बात करते हैं बराबरी की, हम कहते हैं कि कोई जेंडर डिस्क्रिमिनेशन नहीं होनी चाहिए, औरत हो, मर्द हो या किसी तीसरी जिन्स से ताल्लुक़ रखने वाला इंसान हो, उसको इंसान के तौर पर ट्रीट करना चाहिए, मवाक़े मिलने चाहिए। और उसी वक्त ही हम बसें अलग कर देते हैं, उसी वक्त ही हम स्कूल अलग बनाने की डिमांड करते हैं, उसी वक्त ही हम ख़वातीन के लिए यूनिवर्सिटीज़ अलग बनाने की डिमांड करते हैं। तो हम यहाँ देख रहे हैं कि हमें बराबरी भी चाहिए, लेकिन हम अलहदगी भी किए जा रहे हैं। तो यहाँ पर हमारा मुआशरा ये पूछता है, हम नौजवान जो बराबरी के लिए खड़े हैं, हम ये बात करते हैं कि हमें बराबरी चाहिए, यानी सरासर बराबरी चाहिए, उसमें हमें इस तरह की मिलावटें नहीं चाहिए। क्यों हम जब बच्ची स्कूल जाते हुए हरास होती है तो हम दरवाज़े बंद करते हैं महनाज साहिबा बच्ची के लिए, हम स्कूल नहीं जाने देते बच्ची को, हम छोटी उम्र में उसकी शादी कर देते हैं कि उसका किरदार ख़राब हो रहा है, लेकिन जो हरास कर रहा था ना मुआशरा उसके लिए बात करता है, ना उसको घर के अंदर रोकता है, ना उसका एक्सपोजर बंद करता है, ना उसको कहता है कि वो ख़राब हो रहा है, मेरा यकीनन मकसद हमारे दूसरे जेंडर से है। तो यहाँ पर हम आखिर चाहते क्या हैं? हम सरासर बराबरी चाहते हैं या हम ख़वातीन बच्चियों की यूनिवर्सिटीज़, बसें, उनकी कम्युनिटीज़, उनके इलाके अलग करना चाहते हैं? आप इसको कैसे देखती हैं?
ये बराबरी की बात आपने बहुत दिलचस्प कही। और कोई सौ डेढ़ सौ साल पहले एक खातून थी, उन्होंने सुल्ताना का ख्वाब के नाम से लिखी थी। तो जो अभी आप बात कर, कर रही हैं कि अगर एक दरिंदा शहर में घुस आता है और वो इंसानों को मारना शुरू कर देता है, तो क्या आप इंसानों को घर में बंद करेंगे या उस दरिंदे को पिंजरे में बंद करेंगे? और ये जो बराबरी के मतलब इस पे काफ़ी बात होती है, और जो ज़ाहिर है कि पढ़ी लिखी ख़वातीन हैं और वो हम सब यही बात करते हैं कि पहले हम इंसान हैं, उसके बाद मर्द या औरत हैं, तो उस लिहाज से हम बराबरी की बात करते हैं। लेकिन बराबरी भी इंसाफ के बगैर नहीं होती, क्योंकि जो एक मैं उसे कहती हूँ हम अंधी मसावत का मुतालबा नहीं कर सकते, क्योंकि हम बायोलॉजिकली मुख्तलिफ हैं मर्दों से। हमारे रिप्रोडक्टिव राइट्स, हमारी सेक्सुअलिटी, इसमें हमें जो हकूक़ चाहिए हम उसके लिए बात करते हैं। मतलब अब आपको ये अजीब लगेगा कि मैं बराबरी की बात उस तरह से नहीं कर रही हूँ, पहले मैं भी करती थी, लेकिन आई थिंक 93 में जब मैं वापस पाकिस्तान आई, बहुत अरसा बाहर रह के, तो तब हमारी मोहतरम सारी साथी ये अक़वाम मुत्तहिदा की जानिब से नारा आया था कि औरतों के हकूक़ इंसानी हकूक़ हैं। यकीन करें मैं एक मिनट के लिए चौंक गई थी, क्योंकि मैं बाहर थी और मैंने ये सुना नहीं हुआ था ना। तो मैंने कहा क्यों, मतलब हम तो इंसान हैं, तो ये क्यों कहा जा रहा है कि औरतों के हकूक़ भी इंसानी हकूक़ हैं? तो बात यह है कि हकीकत तो यही है कि इस माशरे में औरतों को इंसान नहीं माना जाता। अभी हमारा ये सेशन दो बज के दस मिनट पे हमें कहा गया था, मैं डेढ़ बजे आ गई थी और मुझे बहुत दो नफीस मर्दों <laughs> के साथ बैठने का इत्तेफाक हुआ, और मैंने उनसे कहा कि भाई आप बताएं कि हम तो पूरी उम्र बोलते ही रहे हैं ना कि हमें बराबरी चाहिए, हमारे ये मसाइल हैं। तो उन्होंने भी वही बात की कि औरत को इंसान नहीं समझा जाता, उसको मर्द अपनी प्राइवेट प्रॉपर्टी समझता है, मेरा माल, मेरी ज़मीनें, मेरी औरत या मेरी औरतें। तो ये इस माशरे में हम रह रहे हैं और इसी के लिए हमारी जद्दोजहद जारी है कि बराबरी होनी चाहिए, लेकिन इंसान की हैसियत से होनी चाहिए, मगर हमें ये तस्लीम करना चाहिए कि बायोलॉजिकली फ़र्क है और उसके लिए हमें हमारी ज़रूरियात, हमारे मुतालबात कुछ अलग भी हैं। और क्योंकि अब इसमें हम जो कहते हैं कि डिसीजन मेकिंग में हमें लाया जाए, हमें असम्बलियों में लाया जाए, हम क्यों कहते हैं? क्योंकि हमें पता है कि मर्दों को तो ख्याल ही नहीं आता कि औरतों के ये मसले हैं। जब दो हज़ार के दस के सैलाब में हम लोग काम करने गए हैं कैंपों में, तो बस वो क्योंकि मर्दी हुकूमत चला रहे हैं तो बस वहाँ देगें पहुँच जाती थी बिरयानी की, और बस वो समझते थे कि सैलाब ज़दगान की मदद हो गई। लेकिन जब हम औरतें गईं तो हमने सबसे पहले पूछा कि इनको तो मेंसेस भी होंगे ना, इनको पैड्स कहाँ से, सैनिटरी पैड्स कहाँ से मिलेंगे? इतनी ज़्यादा जो प्रेग्नेंट औरतें कैंपों में बैठी हैं उनकी डिलीवरी किसी वक्त भी हो सकती है, उनके क्या मसाइल होंगे? तो क्योंकि ये औरत ही इन मसाइल को समझ सकती है, तो इसलिए हर जगह हम जो बराबरी का मुतालबा करते हैं वो ये कि डिसीजन मेकिंग में आप औरतों को लाएँ, आप असम्बलियों में औरतों को लाएं, आप जहाँ बैठ के आप फ़ैसले कर कर रहे होते हैं वहाँ आप औरतों को लाएं ताकि वो आपको बताएं।
कि औरतों के क्या मसाइल हैं, उनकी क्या तकलीफ़ें हैं और उसके प्लानिंग में उनको शामिल करें। जहाँ तनाज़ात हो रहे हैं, जहाँ इतनी जंगें हो रही हैं और खून खराबे हो रहे हैं, अमन की जब आप बात करते हैं तो अमन के मेज़ पे आप औरतों को साथ बिठाएं, क्योंकि औरत से ज़्यादा कोई नहीं समझ सकता कि अमन हमें क्यों चाहिए। इन बच्चों को हम पालते हैं ना, ये जब मरते हैं तो सबसे ज़्यादा हमें अफसोस होता है, इसलिए अमन की बात में हमें साथ लाएं, हर चीज़ में हमें साथ लाएं।
बिल्कुल ठीक, बिल्कुल बिल्कुल ठीक, बिल्कुल ठीक। इसके लिए हम अक्सर ये कहते हैं कि अच्छा, जब पानी भरना है तो औरत सर पे मटका रखे, बहुत मील सफ़र तय करे और पानी भर के लाए, और जब पानी की पॉलिसी बनानी है तो वो मर्द जिसने उस पानी से टूथब्रश किया या उस पानी को पी लिया वो बताए। तो इसलिए बहुत ज़्यादा बराबरी ज़रूरी है। आपका बहुत शुक्रिया। मैं आ, ये ज़रूर कहना चाहूँगी कि हम यहाँ बात कर रहे हैं डिस्क्रिमिनेशन की, जो अभी हमने बात की कि वो क्यों, तो उसको हम औरतों के हुकूक के लिए काम करने वाली ख़वातीन बहुत खूबसूरती से कहती हैं that is a positive discrimination, क्योंकि वो पॉजिटिव डिस्क्रिमिनेशन हम करेंगे तभी हम उनको प्रोटेक्ट करेंगे और हम उनको तैयार करेंगे, क्योंकि मुआशरे की की सोच एक रात में बदलना मुमकिन नहीं है। तो ये कुछ सेटअप्स और मैकेनिज़म्स लेके आके ज़रूर कोशिश की जाती है कि अपने गोल्स को अचीव किया जाए। अपने अगले मेहमान की तरफ चलेंगे। अतिया दाऊद साहिबा, आप लिखती हैं बहुत खूबसूरती से, जो ख़वातीन इश्यूज़ को फेस कर रही होती हैं उसको आप अपनी पोइट्री के ज़रिए हाईलाइट करती हैं। मेरा सवाल आपसे ये है कि हम देखते हैं कि आज हम जो पढ़ रहे हैं लतीफ़ साईं को, तो हम ये कह रहे हैं कि उन्होंने सूरमियों के किरदार के लिए औरत को चुना। हम ये ये बात कर रहे हैं कि औरत के अंदर जो हिम्मत थी उसको कैसे खूबसूरत अपनी लिखाई के ज़रिए हम सब तक पहुंचाया कि आज बहुत अरसे बाद भी नौजवान भी इसके बारे में बात कर रहे हैं। वो जो एक एक फेमिनिज्म की सपोर्ट है वो हमें उनकी लिखाई से मिलती है। तो आप क्या समझती हैं, क्योंकि हर किस्म का लिखा हुआ हमारे पास मौजूद है, बहुत ख़यालों के लेखक हमारे पास मौजूद होते हैं, हमारे पास उन्हीं लेखक की जो रिफ्लेक्शन है वो मीडिया में होती है, उससे ड्रामे बनते हैं, और आजकल जो ड्रामे बनते हैं वो क्या मैसेजेस दे रहे होते हैं वो सब हम जानते हैं, और हम इसके लिए बात करते हैं कि उसको हमारे मुआशरे की जो असल हकाइक हैं उनको रिफ्लेक्ट करना चाहिए। तो आपकी नज़र में ये कितना ज़रूरी है, ये कैसे इम्पैक्ट देता है और ये कैसे सदियों सदियों हमारे साथ चलता है?
बहुत शुक्रिया मारवी, इजाज़त हो मैं सिंधी में बात करूँ?
हाँ बिल्कुल, why not.
महिरबानी तव्हांजी। ऐं बिल्कुलु शाह भिटाई औरतुनि जे दर्दनि खे, औरतुनि जे फ़ितरत खे तमामु घणो ख़ूबसूरतीअ सां पेश कयो आहे। पर ॻाल्हि इहा आहे त हाणे जेके औरतूं आहिनि उन्हनि खे बि इन तरह जी आज़ादी या अख़्तियार हुअणु खपे त हू बि भिटाई खे पंहिंजी नज़र सां ॾिसनि। असांखे हिकिड़े तरह सां पाबंद बि कयो वियो आहे कंहिं बि हवाले सां। जे लेफ़्ट जी मूवमेंट आहे त असां लेफ़्ट जे मूवमेंट खे उन ई सर्कल में ॾेख ॾिसंदासीं। ऐं जेकॾहिं असां वरी सियासी पार्टियूं आहिनि उन जे हवाले खां, शाह भिटाई जे हवाले खां, ऐं उन हवाले खां इहो थियो त जॾहिं असांजूं औरत स्कॉलर आयूं उन्हनि उन सॼी शइ खे अञा वधीक सही तरह सां पेश कयो। त इहो ऐं हाणे जेके नओं नस्ल बि आहे उहो बि औरतूं भिटाईअ जे हवाले खां या उन तरह सां कहिड़े तरह सां कीअं ॾिसनि थियूं, इहा हिकिड़ी नई तहक़ीक़ आहे। ऐं मां तव्हां जेको तव्हां महनाज़ खां बि सवाल कयो, मां अधु उनजो जेकॾहिं मां बि जवाबु ॾियाँ त जेको इन में औरतुनि ऐं मर्दनि जे विच में जेका हिकिड़े तरह सां लकीर कई वञे थी या औरतुनि खे अलॻि कयो वञे थो, मुंहिंजो ख़्यालु आहे त उहा उन सॼी शइ जी इन करे बि ज़रूरत पेश आई असां सभिनी खे त असांखे औरतुनि खे शाबाश वारे दौर खां निकिरणो पियो। असां जिथे गॾु हुआसीं मर्दनि सां उते असांखे शाबाश खां कमु वठिणो पियो, असांजे मथे ते हथु रखियो वियो या असांखे धिको ॾेई पोइते हटायो वियो। हाणे उन दौर खां ॿाहिरि निकिरण वारी ॻाल्हि हुई जंहिंमें असां किथे न किथे लेफ़्ट खां बि थोरो मतिलबु लेफ़्ट जे माण्हुनि जी तनक़ीद बि बर्दाश्त पिया कयूं त हाणे असां पंहिंजो पिया ठाहियूं। सियासी पार्टियुनि में असांखे हिकिड़ी विंग ॾिनी वई त हीउ तव्हांजो पनाह आहे, तव्हां विंग ठाहियो पंहिंजी, उन विंग जी सरबराह हूंदी, पर औरत अञा ताईं न पैगंबर थी सघी, न जेका आहे उहो पूरी कलंदर थी सघी, न सियासी पार्टीअ खे लीड करण जे लाइ पीपल्स पार्टीअ खां सवाइ जेकॾहिं उहा भुटे जी धीअ न हुजे हा त शायदि उन खे बि न थिए हा, न कंहिं सियासी पार्टीअ जी अॻवान थी का औरत उभरी सघी आहे कंहिं बि पार्टीअ में। त पोइ छो न औरत पंहिंजी जदोजहद खे पंहिंजे ईंदड़ नस्लनि ताईं ॻंढण जे लाइ उनखे अलॻि करे। असांजो मुंहिंजो असां टिन्ही जो तालुक मूंसां बराबरि में असांजे साम्हूं अनीता वेठी आहे, असांजो तालुक वुमेन एक्शन फोरम सां आहे जंहिंमें असां मर्द खे मेंबर कोन ठाहींदा आहियूं। त उन में पर छा वेफ कॾहिं मर्दनि जे ख़िलाफ़ को कमु कयो आहे या मर्दनि जे या समाज में का अहिड़े क़िस्म जी मर्द दुश्मनी का ॻाल्हि कई आहे? त मां सम्झां थी त इन में जेकॾहिं औरतुनि जी अलॻि सां यूनिवर्सिटीज़ आहिनि ऐं उन्हनि में उन्हनि खे वधीक पज़ीराई मिले थी, उन्हनि औरतुनि खे अॻियाँ वधण जो मक़ाम मिले थो, त इन में को हर्ज कोन्हे। या औरतुनि जी अलॻि रिसर्च हले थी या औरतुनि खे वधीक ॾिनो वञे थो, अञा इन करे जो अञा असां इन दौर में हलूं था जंहिंजे करे असांखे मर्दनि जे इन सॼे में उहो पंहिंजो हिकिड़ो त असांखे असांजी जेका जनरेशन आहे, जेको असांजो वॾे में वॾो चैलेंज हो, उहो असां मर्दनि खे इहो चयो त असां असांजो हथु न पकड़ियो, असां पाण हली सघूं था।
पॉज़िटिव।
मथे ते हथु रखण जी ज़रूरत न आहे, शाबाश ॾियण जी ज़रूरत न आहे। मुंहिंजी बि उहो हौसलो आहे, मुंहिंजी बि उहा ताक़त आहे जंहिंजे करे मां तव्हां सां गॾु मां पंहिंजो रस्तो पाण ठाहे सघां थी। अञा असां इन जनरेशन में जीऊं वेठा ऐं असां हलूं वेठा। महिरबानी।
महिरबानी तव्हांजी। लतीफ़ साईं मारवी जे किरदार खे जहिड़ो ॾेखारियो आहे, जंहिंमें मारवी खे ॿुधायो थो वञे की तोखे इहे हार सिंगार मिलंदा, तोखे इहे ऐशो आराम मिलंदा, लेकिन उहो किरदार पोइ बि बग़ावत थो करे, उहो किरदार पंहिंजी राय थो रखे, जेकी असांजे समाज में औरत खे राय रखणु ग़लति सम्झियो वेंदो आहे। असांजे समाज में इहो सम्झियो वेंदो आहे की औरत जे मथां जेको बि फ़ैसिलो कयो थो वञे उन लाइ बहितर आहे ऐं औरत हमेशह ऐशो आराम या इन्हनि शयुनि जे पुठियां आहे। त लतीफ़ साईं असांखे ॿुधाइनि था की केतिरी ख़ूबसूरत किरदार मारवी आहे जेकी पंहिंजी राय रखे थी। आयशा, असां ॾिसूं था की असांजे समाज में अञा ताईं औरत खे पंहिंजी मर्ज़ी जो वर करण जी इजाज़त न आहे। अगर औरत जी, मां मैं उर्दू में बात करती हूँ, अगर औरत की शादी ज़बरदस्ती, औरत जी शादी ज़बरदस्ती कराई वेंदी आहे ऐं अगरि हो चवे थी की मूंखे नाहे करणी, हो पंहिंजे माइटनि जे ख़िलाफ़ बीहे थी, त हिनखे बुरो थो सम्झियो वञे। उन ऐं औरत पंहिंजे लाइ न पंहिंजी एजुकेशन लाइ को फ़ैसिलो थी करे सघे, न पंहिंजे वर जे हवाले सां को फ़ैसिलो थी करे। जेके सभु राइट्स असांखे कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान 1973 में मिलियल आहिनि, जेके सभु राइट्स असांखे U D H R universal तौरु बि मिलियल आहिनि, पोइ बि उहा औरत अॼु नंढे कंहिं ॻोठ में हुजे या वॾे कंहिं कोट में हुजे, उन औरत जे मथां फ़ैसिला मुसलत कया वञनि था। उहो जेको किरदार आहे औरत जो, जेको जेको पंहिंजे लाइ पाण बहितर ॼाणे थी, उनखे पंहिंजो पाण फ़ैसिलो करण नथो ॾिनो वञे। त तव्हां इनखे कीअं था ॾिसो, छो जो तव्हांजो तालुक बि सखर मां आहे, तव्हांजो तमामु घणो क़रीबी औरतुनि सां रहे थी, ॻाल्हि ॿोल वेहक, तव्हां इनखे कंहिं तौरु ॾिसो था की इनखे कीअं असां बहितर करे सघूं था, असां उन्हनि औरतुनि खे कीअं पंहिंजे फ़ैसिले खणण जे क़ाबिल ठाहे सघूं था ऐं कीअं लतीफ़ जो पैगाम उन्हनि ताईं पुॼाए सघूं था?
Thank you Marvi. पहिरियाँ त आउं अदी फ़हमीदा, अदी अनीस ऐं उनजी समूरी टीम खे मुबारकबाद ॾींदसि त उन्हनि एॾो सुठो इवेंट करायो आहे ऐं।
इहा सुठी ॻाल्हि आहे त हर प्रोग्राम जेके बि फेस्टिवल थियनि था उन में औरत जो सेशन रखियो वञे थो पियो, औरतनि जे मसइलनि जा सेशन रखिया वञनि था, त थोरी घणी चेंज आई आहे ऐं आहिस्ता आहिस्ता वक़्त सां उहा चेंज अचे थी पई। मां अदी अतिया चयो त उन में को हर्ज न आहे त असां अकेला हली सघूं था, असां अकेला घुमी सघूं था ऐं पंहिंजा हक़ पंहिंजा राइट्स वठी सघूं था, पर इन में बि को हर्ज न आहे त को भाउ, का चाचो, को मामो, को पीउ, को हस्बैंड, दोस्त असां सां गॾु बि असांजे हक़नि जी हासिलात लाइ जंग विढ़े थो त असां उनखे चवंदासीं त असां सां गॾु हलो ऐं असांजी राय तव्हांजी राय जो बि असां एहतिराम कयूं था पिया। सो असां औरतनि जी काज़ खे अलॻि कोन था विरायूं पिया, असां औरतनि जी काज़ खे इंसान जी काज़ सम्झूं था पिया ऐं हिकिड़ी इंसान जा मसइला सम्झूं था पिया। जेसि ताईं असां इन खां न हो थींदासीं त औरत ऐं मर्द असां विराईंदासीं न, असां जो जेके इंसान खे राइट आहिनि, हिकिड़े फ़र्द खे राइट आहिनि, औरत खे बि उहे ई राइट खपनि। त आउं ॻाल्हि कयां पई मारवी, तव्हां पुछो त शादियूं थियनि थियूं पयूं, हिकिड़ी क्लास आहे जे Karachi अ खां हैदराबाद खां असां अॻिते अचूं था त असांखे ॾिसण में ईंदो त उहे औरतूं गाह बि कंदियूं, लाबारा बि कंदियूं, रोंबो बि कंदियूं, फुटियूं बि चूंडींदियूं, बर्थ बि भरंदियूं, सिलाई कढ़ाई बि करंदियूं ऐं उहो जेको उन्हनि जो कारो वहिंवार आहे उन मां पोरहे मां जेको पैसो ईंदो उहो मर्द वठी वेंदो उन खां, उहो उन जो मालिक बि थींदो, उहो उन जे घर जे घर ते बि ख़र्च थींदो, पर उनखे इज़हार राय जी आज़ादी न हूंदी, हुन जो को बि फ़ैसिलो न मञियो वञो मञियो वेंदो। इवन एतिरे क़दर अपर सिंध में, उत्तर सिंध में अगरि नियाणी पेकनि वेंदी आहे तॾहिं बि ससु सोहरे खां अञा बि उहा ई रिवायत आहे त ससु सोहरे खां उहो मोकल वठंदी आहे त मूंखे मोकल मिले त मां पंहिंजे पेकनि वञा। जेके असां अदी नूरुल हुदा शाह कहाणियूं लिखियूं जलावतन किताब में या ॿियनि किताबनि में, मां अदीअ खे उहो ई चवणु चाहींदसि त अॼु बि अपर सिंध में उहो ई ज़ुल्म थिए थो पियो, अॼु बि अपर सिंध जी औरत उन ई तकलीफ़नि में आहे, अॼु बि सतनि सालनि अठनि सालनि जी नियाणीअ जो निकाह विधो वञे थो पियो, नियाणी मासूम नियाणी पेट में ॾिनी वञे थी, संग चटीअ में ॾिनी वञे थी। ऐं जॾहिं असां पाण कानून लागू इदारा इदारनि खे कॉल कयूं था त फ़लाणे शहर में, फ़लाणे ॻोठ में, फ़लाणे नाले सां छोकिरीअ जी शादी थी रही आहे, त हू असांखे चवनि था त पहिरियाँ तव्हां इन जो असांखे सबूत ॾियो। हाणे जॾहिं असां तव्हांखे मुकमल इन्फॉर्मेशन ॾियूं था पिया त असां खां कानून लागू कंदड़ इदारा उहे सबूत घुरनि था, असांजी एन आई सी वठनि था पिया, असांजे वालिदैन जा नाला वठनि था, असांजे हस्बैंड जो नालो वठनि था, मोबाइल फ़ोन नंबर वठनि था। पूरी ईअं थो थिए जीअं हिकिड़ो चोर धाड़ेल अची वेंदो आहे ऐं खां उहा पुछा कई ॻाछा कई वेंदी आहे। अॼु बि संगरार में, कंधकोट में, कश्मोर में, जैकबाबाद में, शिकारपुर में, घोटकी में, लाड़काणे में, कंबर शहदादकोट में अॼु बि नियाणियूं तेरहनि सालनि जी, चोॾहनि सालनि जी उमिरि में उन्हनि जूं शादियूं थियनि थियूं। उन्हनि खां मर्ज़ियूं त नथियूं पुछियूं वञनि, पर उन्हनि जी उमिरि जो बि लिहाज़ नथो रखियो वञे त उहा छोकिरी जेकी अॼु गुॾीअ सां खेॾी रही आहे, उहा जेके पंहिंजे रांदीकनि सां रूह हिकिड़ो वहिंवार, हिकु रांदनि जो सिलसिलो हलाए रही आहे, उनखे असां एॾी वॾी ज़िम्मेदारी कीअं था ॾियूं पिया? घर हलाइण जी ज़िम्मेदारी, ससु सोहरनि खे संभालण जी ज़िम्मेवारी, हसबैंड खे संभालण जी ज़िम्मेवारी, जेकी पाण खे संभाले नथी सघे, जेकी पाण पंहिंजे वालिदैन ते उन जूं सॼियूं ज़िम्मेवारियूं मुनहसिर आहिनि, जेकी पाण खे सम्झी नथी सघे, उनखे असां ॿिए घर मोकिलियूं था पिया ऐं उनखे चऊं था पिया त हाणे तव्हांजो हीउ घर आहे ऐं इन्हनि सॼनि ज़िम्मेवारियुनि खे संभालियो, पर उन्हनि खे ख़बर ई न आहे। कानून में सिंध में उहो सूबो आहे सिंध जिथे अठारहनि सालनि खां घटि उमिरि जी नियाणी जी शादी नथी थिए, पर पूरे पाकिस्तान में जेके अंग अखर आया आहिनि उन्हनि मां इहो ई थियो आहे त सिंध उहो सूबो आहे जिथे सभिनी खां वधीक नंढी उमिरि जूं शादियूं थी रहियूं आहिनि ऐं सभिनी खां वधीक जेको औरतुनि सां ज़ुल्म थी रहियो आहे उहो सिंध में थी रहियो आहे। मुंहिंजे ख़्याल में तव्हां पाण गवाह आहियो, चारि साल अॻु में अठनि सालनि जी छोकिरीअ खे पंजाह मलूका खे पंजाह साल जे मर्द सां शादी कराई वई हुई ऐं उहा छोकिरी एबनॉर्मल थी वई हुई जॾहिं दारुल अमान में हुई।
बिल्कुलु मलूका जो केस असां
त अहिड़ा फ़ैसिला बि मञा मढ़िया वञनि था पिया। तव्हां बराबरी जी ॻाल्हि था कयो, उनखे त इंसान ई नथो सम्झियो वञे। अॼु बि अॼु बि हूअ अगरि कंहिंखे अस्सलाम वालेकुम जो जवाबु वालेकुम सलाम ॾिए थी त अॼु बि कारी करे मारी वञे थी पई। अॼु बि हुनखे पंहिंजो अगरि मर्ज़ीअ जो इज़हार करे थी त आउं मल्कियत में हक़ वठण जी हिस्सेदार आहियाँ, मूंखे शरअन हक़ आहे, मूंखे कानूननि हक़ आहे, त अॼु बि हुनखे नथो ॾिनो वञे। किथे बि उन सां हिकिड़ी क्लास छॾे करे आउं चवंदसि जिथे उनखे बराबरीअ जा हक़ मिलनि था, Karachi ऐं हैदराबाद जा कुझु इलाइक़ा छॾे करे, कुझु अगरि इलाइक़ा आहिनि छॾे करे अचो, इलियट क्लास खे असां ॾिसूं Karachi खे, उन खां अॻिते अचूं त औरत अॼु बि सिंध में कोस घर आहे, अॼु बि कोस घर आहे। अॼु बि हवेलियुनि में फ़ातिमा फरड़ो जहिड़ा वाक़िया थियनि था पिया जिते नियाणियुनि खे सां छा नथो थिए पियो। ऐं वॾी ॻाल्हि उहा आहे त उन्हनि जो क़ब्रिस्तान बि उन्हनि जे अंदरि ई आहे, उन्हनि हवेलियुनि में क़ब्रिस्तान आहे। त इन मां तव्हां अंदाज़ो लॻाईंदव त जिथे नियाणियुनि खे रहायो थो वञे, जंहिंखां कमु कार वरितो थो वञे, जंहिंखां जबरी पोरियो थो वरितो वञे ऐं उन्हनि जो क़ब्रिस्तान बि हवेलीअ में अंदरि आहे, त उते छा न थींदो हूंदो, जिते आवाज़ ॿाहिरि न निकिरंदो हूंदो। अॼु बि जेको आहे त उन ई हवेलीअ मां जेकी छोकिरियूं आहिनि उहे बरामद थियूं आहिनि, उन्हनि जो केस दाख़िल न थी सघियो आहे। तो असां ॻाल्हि कयूं था त असां विख विख अॻिते वधी रहिया आहियूं, वधी रहिया आहियूं, पर असां अञा बि तमामु घणो पोइते आहियूं, जिते औरतूं एजुकेशन जे लिहाज़ सां ॾिसूं, सिहत जे लिहाज़ सां ॾिसूं, असेंबलियुनि में वञण जे लिहाज़ खां ॾिसूं, सियासत में ॾिसूं, किथे बि ॾिसूं असांजी औरत खे उहो मक़ाम, उहो मर्तबो, उहो उहो हासिल न आहे। ऐं घर मां ई मां जॾहिं पी एच डी जे पहिरियों दफ़ो मैडम फ़हमीदा ॾे वई हुयसि त मूंखे मुंहिंजी नंढड़ी हुई उहा छहनि महीननि जी, मैडम पाण पंहिंजी झोलीअ में वेहारे ऐं मूंखे चयो हुयो त जंहिं महिल पुटु ॼावई न त हॾे वारी ॿूटी खणी पुट खे न ॾिजांइ, ईअं न चवजांइ त सुठी ॿूटी मुंहिंजे पुट ॾे हुजे ऐं जेकी हल्की ॿूटी आहे उहा मुंहिंजी धीअ ॾे हुजे। तूं पढ़ियल लिखियल आहे ऐं तूं पंहिंजे घर में इहो बुनियाद विझंदाएं। ऐं उतां ई जेको आहे एक्टिविज़म ॾे आउं वधियसि, उतां ई इहे ख़्याल जेके मुंहिंजे हुन में डोड़िया।
Thank you अदी आयशा, तव्हां तमामु ख़ूबसूरत तरीक़े सां असांखे तमामु ॾुखियूं हक़ीक़तूं ॿुधायूं आहिनि, जेके हक़ीक़तूं इहे सभु मौजूदु आहिनि असां वटि। असांखे असां इहो हाणे जॾहिं ॻाल्हि कंदा आहियूं त असांखे इहो जवाबु ॾिनो वेंदो आहे की इहा नियाणी डॉक्टर ठही वई, इहा नियाणी हिते अॻिते वधी वई। असां इन ॻाल्हि जी दिलो जान सां इज़्ज़त बि कयूं था ऐं असां फ़ख़्र था कयूं पंहिंजी नियाणियुनि खे की इन चैलेंजिंग माहौल में अॻिते वधनि थियूं। इहे इशूज़ पंहिंजी जॻह ते आहिनि, इन्हनि इशूज़ खे बि असांखे अहमियत ॾेई करे हल करण जे लाइ अॻिते वधणो आहे। अनीस साहिबा वटि पंहिंजो क्वेश्चन खणी वेंदमि। इते मैडम, हम यहाँ देखते हैं कि सिंध में सबसे ज़्यादा कवानीन मौजूद हैं ख़वातीन की प्रोटेक्शन के लिए, और हमें बताया जाता है जब भी आ, हमारे हुकूमत के नुमाइंदे हमारे सामने आते हैं कि सिंध सबसे आगे है, लेकिन हम जब फैक्ट्स और फिगर्स की तरफ जाते हैं कि मज़ालिम हो गए, डोमेस्टिक वायलेंस है, अर्ली चाइल्ड मैरिजेस हैं, उसमें बहुत सारी हरासमेंट है, वो तमाम चीज़ें भी अपनी जगह पर हैं। तो हमारी जो लॉज हैं वो औरत के उन इश्यूज़ को हल करने में नाकाम क्यों है? मेरा पहला सवाल ये है। मेरा दूसरा ये सवाल है कि जैसे कि मेरा ख़ुद ताल्लुक़ है औरतों के तहफ़्फ़ुज़ के इदारे से, 2013 की डोमेस्टिक वायलेंस की मौजूद है लॉ, लेकिन औरत डरती है अब भी अपने शौहर के ख़िलाफ़ एफ आई आर कटवाने के लिए, तो ऐसे लॉज को हम कैसे इम्प्लीमेंट करवाएं?
मारवी, आपका बहुत इम्पोर्टेंट सवाल है। देखिए, आप भी वायलेंस के केसेस से डील करती हैं, मैं भी करती हूँ। हम लोग एक पुलिस नेटवर्क का भी हिस्सा हैं जिसमें पूरे सिंध से रिपोर्ट होता है कि कितना वायलेंस कहाँ हुआ है, और ज़्यादातर जो है वो डोमेस्टिक वायलेंस है जो ख़वातीन के ख़िलाफ़ होता है, या फिर ऑनर किलिंग्स हैं। फिर एक और बहुत बड़ा वायलेंस है जिसको हम शायद वायलेंस नहीं समझते, लेकिन वो हैं कम उम्र की शादियाँ।
पाकिस्तान में अभी भी एक बहुत अच्छा खासा रेशो मौजूद है जहां 18 साल से कम उम्र बच्ची की शादी होती है। वो 8 साल की भी हो सकती है, 10 साल की भी हो सकती है, 11 साल की भी हो सकती है, और इसकी कोई शर्त नहीं है कि वो जो मर्द है उसके वो किस एज ग्रुप से है। बस वो एक जो माशरे में फरसूदा सोच है कि अगर बच्चियों को महफूज करना है तो यही तरीक़ा है कि उनकी शादियां कर दी जाएं, और फिर बाद में ये देखना ही नहीं है कि जिस घर में वो शादी होके जाती हैं या जिस शौहर के हाथों वो इतने डोमेस्टिक वायलेंस का शिकार होती हैं, वहाँ से भी उनको बचाया जाए या नहीं। कवानीन बहुत हैं और मुझे इस बात का बहुत फ़ख्र है कि ख़वातीन की ही जद्दोजहद से बहुत सारे, जिसमें सिंधियानी तहरीक का भी हाथ रहा है, वुमेंस एक्शन फोरम का भी रहा है, कि हम लोगों ने बहुत सारे कवानीन जो हैं वो बनवा लिए हैं, लेकिन इनका इम्प्लीमेंटेशन नहीं है। तो देखिए, इम्प्लीमेंटेशन तो गवर्नमेंट करती है ना, इम्प्लीमेंटेशन गवर्नमेंट के इदारे करते हैं। पहली पोर्ट ऑफ कॉल तो पुलिस है, जहां हम जाके नॉक करते हैं कि हमारे साथ ये ज़्यादती हुई है। अगर पुलिस रिफॉर्म्स नहीं होती, वहाँ पे सारी एविडेंस क्रश हो जाती है, तो आगे जब कोर्ट्स में केसेस जाते हैं तो जो क्राइम करने वाले हैं वो छूट जाते हैं क्योंकि उनके ख़िलाफ़ एविडेंस नहीं होती और सज़ा नहीं मिलती। अदालत तो सज़ा नहीं दे सकती जब तक उसके सामने सबूत ना हो, और वो सबूत तो पहले ख़त्म हो जाते हैं। तो सारा इशू इम्प्लीमेंटेशन का। अगर जो लॉज हैं, हमें एक बात मैं और कहूँगी कि हमारी असेंबली में जो मर्द और ख़वातीन बैठे, मैं सिर्फ ख़वातीन की बात नहीं कर रही हूँ, क्योंकि अगर हमें पूरे सिंध की हालत बदलनी है तो हमें बच्चों और बच्चियों दोनों की हालत बदलनी है, दोनों के लिए लॉज जो हैं वो इम्प्लीमेंट करने हैं। वो ये कहती हैं, मेरी कई दफ़ा कुछ लोगों से बात हुई, भाई हमने तो ये कानून बना दिया। भई आपका काम सिर्फ ये कानून बनाना नहीं है, आपका काम ये देखना भी है कि जिस इलाके में आपका इन्फ्लुएंस है, जहाँ से आप इलेक्ट हुए हैं, वहाँ पे ये कानून नाफिज भी हो रहा है या नहीं। तो मेरा ख्याल है कि हमें अपनी असेंबली के साथ ये लॉबिंग अब करनी होगी कि इसकी इम्प्लीमेंटेशन की ज़िम्मेदारी भी आपकी है, और जब तक आप इम्प्लीमेंटेशन नहीं करेंगे हालात नहीं बदलेंगे।
बिल्कुल सही, बिल्कुल इम्प्लीमेंटेशन बहुत ज़्यादा, इम्प्लीमेंटेशन के बिना तो वो फाइल्स नहीं है। बिल्कुल ठीक, बहुत शुक्रिया। जैसे कि हमारे पास वक्त बहुत मुख्तसर है तो मैं हमारे बाकी मेहमानों से ये रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि हमारा जैसे कि आज का टॉपिक है status of women in Sindh, आप बहुत मुख्तसर लफ्ज़ों में बताइए कि आप कैसे औरतों के स्टेटस को देखना चाहते हैं, बहुत मुख्तसर प्लीज़। मैडम महनाज प्लीज़।
अब <laughs> बहुत मुख्तसर बताना तो मुश्किल है, ज़ाहिर है। आ, नहीं ये है, आवाज़ आ रही मेरी? तो जी ऑन है। आप बराबरी की बात जो आपने शुरू में की थी, ज़ाहिर है कि हम सिंध की औरत को कैसे देखना चाहते हैं, ज़ाहिर है कि हम उसे बराबर देखना चाहते हैं मर्द के, कि वो सारे मवाक़े जो मर्दों को हासिल हैं इस पिदरसरी माशरे में, उस पिदरसरी माशरे को ख़त्म किया जाए, उस तबक़ाती निज़ाम को ख़त्म किया जाए और औरतों को बराबर के मवाक़े दिए जाए।
बहुत शुक्रिया महनाज़ साहिबा। जी अतिया दाऊद साहिबा, बहुत क्विकली मैसेज लेंगे।
ऐं इन खां सवाइ तालीम ऐं उन कानूनी तौर ते उनजी बराबरी, समाजी हैसियत सां बराबरी, घर में बराबरी ऐं हर तरह सां। ऐं ॿी ॻाल्हि इहा त हिकिड़ो पैगाम मां मर्दनि खे ॾींदुसि त हाणे जेके बाशऊर मर्द आहिनि उहे वॉलंटरी तौर ते पंहिंजे जेको पिदरशाही समाज जे तरफ़ खां हुननि खे फ़ौक़ियत ॾिनी वई आहे समाज में सुठियूं ॿूटियूं खाइण जी, उहे पाण उन तां विथड्रा थियनि।
<laughs> वॾी महिरबानी। आयशा साहिबा क्विकली ॾींदा प्लीज़।
मारवी, आउं सेकंड कंदसि अदी महनाज़ जी ॻाल्हि खे त पिदरशाही सोचूं आहिनि ऐं सिंध मां ख़ासि करे जागीरदारी निज़ाम आहे, जेसि ताईं उहो ख़तमु नथो थिए पियो, उहे सोचूं नथियूं ख़तमु थियूं ऐं अवलियत उहे मवाक़ा औरत खे नथा मिलनि, मौक़ा नथा मिलनि पिया, एजुकेशन नथी मिले ऐं बराबरी जेके हिकु इंसान जा हक़ आहिनि, ऐं औरत लाइ उहे ई चाहींदसि त उनखे उहे हक़ मिलनि।
Thank you so much doctor Ayesha. असां पंहिंजे सेशन जे इख़्तिताम ते पहुचूं पिया, लेकिन इन पंहिंजे मैसेज सां पंहिंजे अॼु सेशन खे ख़तमु कंदासीं कि जीअं त लतीफ़ ॿुधाइनि था कि औरत केतिरी बहादुर आहे, जीअं त लतीफ़ ॿुधाइनि था कि उन जूं सूरमियूं कीअं त वॾे वॾे ॾुखनि मां गुज़री करे उन्हनि मिसालूं क़ाइमु कयूं आहिनि। सिंध जी हर औरत सूरमी आहे ऐं उन सूरमी खे जेतिरियूं अपॉर्चुनिटीज़ ॾींदासीं, जेतिरे लतीफ़ जे पैगाम खे अॻिते वधाईंदासीं, असां उअं ई पंहिंजी सोसाइटी खे, पंहिंजे सिंध खे, पाकिस्तान खे प्रोग्रेसिव बणाए सघूं सघूं था। महिरबानी तव्हांजी।
स्टेज ते मौजूदु असां चारि ख़वातीन, चार ई जेके औरतूं आहिनि, असां पंहिंजी मर्ज़ीअ सां शादी कई।